नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. पूरे भारत में अनलॉक थ्री शुरू हो चुका है, लेकिन अब तक स्कूल के जो कक्षाएं हैं और विद्यालय हैं उन्हें खोलने की अनुमति नहीं मिली है किसी भी अनलॉक में। लेकिन एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है, मीडिया रिपोर्ट और कई अखबारों में यह खबरें लगातार छपने लगी हैं और लगातार इस सूत्रों से भी मिल रही खबर के अनुसार कि इस महीने के अंत तक स्कूलों को लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। जी हाँ, स्कूल जो है वो 1 सितंबर से नवंबर के बीच में कई चरणों में खोले जा सकते हैं। केंद्र सरकार इसके लिए गाइडलाइन जारी कर सकती है अगले अनलॉक की प्रक्रिया में। अब तक की जो अनलॉक की जो प्रक्रियाएं हैं उसमें स्कूलों को खोलने की अनुमति नहीं थी। अनलॉक थ्री जो लागू हुआ था उसमें भी केवल स्वास्थ्य संबंधी जो योग संस्थान थे उसे खोलने की अनुमति मिली थी, जिम को भी खोलने की अनुमति मिली थी, लेकिन अब स्कूलों को भी खोलने की अनुमति मिल सकती है, जैसा कि खबर मिल रही है। खबर जो मिली है उसके अनुसार कोविड नाइन्टीन के जो प्रबंधन है और जो देश भर में रग कोविड नाइन्टीन के नियंत्रण के लिए जो एक समूह बनाया गया था मंत्रियों का, उस समूह ने विचार विमर्श लगातार कई बार स्कूलों को खोलने को लेकर किया है। और जो नई खबर सामने निकल के आई है कि वो है कि स्कूल जो है कई चरणों में खोले जा सकते हैं और इस चरण प्रक्रिया जो स्कूल को खोलने की है उसकी शुरुआत 1 सितंबर से हो सकती है। खबर यह है कि जो नया अनलॉक का गाइडलाइन लागू किया जाएगा पूरे भारत में, जो नोटिफिकेशन आएगी, खबर है ये कोई स्पष्टीकरण नहीं है या कोई नोटिफिकेशन इस पर नहीं है, ये लगातार सूत्रों से मिल रही खबर है। और इसमें यह बात कही गई है कि स्कूल जो है वो 1 सितंबर से नवंबर के बीच में कई चरणबद्ध तरीकों से खोले जाएंगे। हालांकि इसके पहले जो शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल थे उन्होंने अभिभावकों से अनलॉक थ्री से पहले, अनलॉक थ्री जो शुरुआत होने वाली थी 1 अगस्त से जो शुरू हुई थी, उससे पहले अभिभावकों से स्कूल खोलने को लेकर विचार विमर्श किया था। अभिभावक उसके लिए तैयार नहीं थे, लेकिन राज्यों को भी इस बात की चिंता लगातार है कि स्कूल के नहीं खोलने से गरीब बच्चों का ज़्यादा नुकसान हो रहा है, क्योंकि गरीब बच्चे बच्चों के पास ऑनलाइन पढ़ाई की सुविधा नहीं है, उनके पास लैपटॉप नहीं है, उनके पास इंटरनेट की समस्या है, उनके पास टैबलेट नहीं है, उनके पास स्मार्टफोन्स नहीं है, इसलिए वो ऑनलाइन पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। और इस जो लगातार मार्च के महीने के अंत से ही स्कूल जो बंद हो रहे हैं, इससे उनको सबसे ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ा है। ये राज्यों की चिंता है अपने राज्यों के गरीब बच्चों को लेकर। केंद्र सरकार भी इसे यह जो चिंता है उस पर अपनी सहमति दे चुकी है और उसका भी मानना है कि चिंताएं जो हैं वो सही हैं कि जो गरीब बच्चे हैं उनकी पढ़ाई सबसे ज़्यादा इससे बर्बाद हो रही है। तो खबर यही है कि अनलॉक जो है, जो अगला अनलॉक जारी होगा 1 सितंबर से जो लागू होगा और जिसका नोटिफिकेशन इसी महीने, अगस्त के इसी महीने के आखिरी में आएगा, उसमें स्कूलों को खोलने को लेकर गाइडलाइन जारी किया जा सकता है, लेकिन इसमें भी शर्तें होंगी। जिस तरह से अनलॉक को लेकर और लॉकडाउन को लेकर राज्यों को अधिकार है कि राज्य अपने क्षेत्र में, अपने प्रदेश में लॉकडाउन लगा सकते हैं, परिस्थितियों के अनुसार अनलॉक जो है उसमें प्रतिबंध कर सकते हैं कुछ कुछ क्षेत्रों को लेकर। उसी तरह स्कूलों में भी कौन से स्कूल खुलेंगे, कब खुलेंगे, कब नहीं खुलेंगे, बच्चों को स्कूल में कैसे बुलाया जाएगा, उन्हें वापस लाने की जो प्रक्रिया है वो राज्यों को के अधिकार क्षेत्र में दी जा सकती है केंद्र सरकार की तरफ से जो गाइडलाइन जारी होगी। तो राज्य जो है वो इस पर फैसला ले सकते हैं। अगर केंद्र सरकार ने स्कूल को खोलने की अनुमति दे भी दी तो राज्यों के ये अधिकार क्षेत्र का होगा कि वो बच्चों को स्कूल में वापस कैसे बुलाते हैं और किन तरीकों से बुलाते हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कैसे करवाते हैं, क्योंकि ये एक बड़ी बात होगी खासकर छोटे बच्चों के लिए। तो ये एक बड़ी खबर है निकल कर सामने आई है कि स्कूल 1 सितंबर से खुल सकते हैं। लगातार बच्चों की तरफ से और कई विद्यार्थियों की तरफ से ये सवाल उठते आ रहे हैं कि स्कूल क्यों नहीं खोले जा रहे हैं जब सब चीजें खोल दी जा रही हैं। तो, तो ये एक बड़ी खबर है कि 1 सितंबर से स्कूल खुल सकते हैं, लेकिन राज्यों के अधिकार क्षेत्र के साथ ही राज्य चाहे तो उसमें अपनी सहमति और अपने अनुसार उसके लिए एक अलग आदेश जारी करके उस खोलने की जो प्रक्रिया है उस, उसमें नयापन ला सकते हैं, या चाहे तो लॉकडाउन के अंदर भी उसे रख सकते हैं, बंद भी रख सकते हैं। समस्या उन शिक्षकों के लिए भी हो गई थी, प्राइवेट, खासकर प्राइवेट शिक्षकों के लिए, कि स्कूल नहीं खोलने की वजह से पैसे, उनके जो सैलरी था वो उनको नहीं मिल रहा था, क्योंकि स्कूल का कहना था, जो प्रबंधन था उसका कहना था कि हमें गार्जियन से मंथली जो है पैसे जो है, फीस जो है वो नहीं मिल पा रही है, तो हम शिक्षकों को कहाँ से दें। तो स्कूल के खुलने के बाद से उनकी भी समस्या का निदान हो सकता है। खैर फिलहाल के लिए यही एक बड़ी खबर है कि 1 सितंबर से स्कूल खुल सकते हैं और अगर कोई इस पर रिपोर्ट आता है, कोई नोटिफिकेशन सरकार जारी करेगी तो हम आपको जल्द से जल्द बताने का प्रयास करेंगे। फिलहाल कोई नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन सूत्रों से मिल रही और अखबारों से मिल रही खबर यही है कि 1 सितंबर से स्कूल खोले जा सकते हैं। तो खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।